तक पूरा कर लिया जाएगा। इसके साथ साथ विशेष रूप से शिप्रा नदी पर ब्रिज निर्माण की भी मांग बहुत दिनों से चल रही थी। इंदौर से बैतूल मार्ग में शिप्रा नदी में ब्रिज नहीं होने से आ रही दिक्कतों को देखते हुए 10 करोड़ की लागत से दो लेन पुल का भी निर्माण किया जाएगा और यह काम सितंबर 2021 तक पूरा हो जाएगा। जबलपुर डिंडोरी मार्ग में भी ब्रिज निर्माण करना है। जबलपुर डिंडोरी मार्ग में 26 करोड़ की लागत से दो लेन ब्रिज का निर्माण किया जाएगा। वनवासी बहुल इस क्षेत्र में ब्रिज बनने से लोगों को आवागमन की समस्या हल होगी। इसी तरह ये कौन सा इसी तरह आठ ब्रिजेस एकत्रित काम जो है वो किया जाएगा, जिसकी कीमत 60 करोड़ रुपए है।
आर ओ बी आठ ब्रिजेस है सर। हाँ, एकत्रित करें।
ये सीआरएफ में ये कार्य हो रहे हैं और सीआरएफ की तरफ पचासी करोड़ की लागत से करीब 60 किलोमीटर लंबाई के चार काम भी किए जाएंगे। मुरैना में बानमोर से संचरा मंदिर, बटेश्वर, पड़ावली, रिठोरा मार्ग तथा खेरा, अजनहोदा, कुतवार व बिचोरा रिठोला मार्ग, शिवपुर में बिछोरा दिनोरा मार्ग से गिजोरी, चंदेरी, मितरवार, मानपुर मार्ग ये भी होगा। ये एक बहुत महत्वपूर्ण विषय है जिसके लिए अब काफ़ी तकलीफें हुई थी। जो ग्वालियर से देवास का रोड था और इसकी कीमत जो है ग्वालियर से शिवपुरी सत्तानवे किलोमीटर, ये एक हज़ार पचपन करोड़ रुपए है। और ब्यावरा से देवास भी फंसा हुआ था 141 किलोमीटर, इसकी पंद्रह सौ चौरासी करोड़ रुपए है। ये मार्ग अभी बन गया है, इसका आज लोकार्पण हो रहा है। इसमें काफ़ी दिक्कतें आई, शिवराज जी को भी पता है कि ये दिक्कतें काफ़ी कोर्ट के मामले तक चले, पर इससे काफ़ी ये मार्ग अब बन गया है। इससे आगरा से नासिक और मुंबई तक सीधी कनेक्टिविटी हो जाएगी। आगरा से धौलपुर, मुरैना से ग्वालियर तक तथा देवास, इंदौर, खलघाट तक की सड़क पहले ही बन चुकी है। इस मार्ग के निर्माण के साथ अब ग्वालियर से देवास तक 425 किलोमीटर का काम पूरा हो गया है। नरेंद्र तोमर जी अक्सर इसके बारे में बताते थे, पर आज ये उनका पूरा काम अब पूरा हो गया है। इसी मार्ग में चार छोटे प्रोजेक्ट पूरे होने से, जिनके मार्च 2021-22 तक बन जाने से आवागमन में और सुगम हो जाएगा। जिसमें नरेंद्र जी आपने बताया हुआ ग्वालियर लिंक रोड 15 किलोमीटर मार्च, मार्च 2021 तक पूरा होगा। शिवपुरी बाईपास 14 किलोमीटर मार्च 2021 तक पूरा हो जाएगा। गुना बाईपास 12 किलोमीटर मार्च 2022 तक पूरा हो जाएगा। और इसमें माधव नेशनल पार्क के पास 6 किलोमीटर का काम भी जल्दी ही सुलझा लिया जाएगा। शहरी क्षेत्र में मोहना, जौरासी मंदिर, डबरा, हरिपुर, तिरवा तक करीब 80 करोड़ की लागत से 14 किलोमीटर के मार्ग को चार लेन करने के करने से लोगों की समस्या भी हल हो जाएगी।
जो रीवा जबलपुर लखनादोन मार्ग है, रीवा मैहर कटनी से जबलपुर होकर लखनादोन तक 4346 करोड़ का, जिसमें प्रहलाद जी बहुत आग्रही थे और मुझे लगता है कि ये मार्ग दो सौ सत्तासी किलोमीटर की सड़क बनने से चार लेन कनेक्टिविटी इससे पूरी हो जाएगी। ये एक ही मार्ग करीब 4346 करोड़ रुपए का है और रीवा जबलपुर लखनादोन मार्ग से इसमें बड़ा व्यापारिक कॉरिडोर ये साबित होगा। इस मार्ग को पूरा होने से अब इलाहाबाद से रेवा, जबलपुर और नागपुर होकर हैदराबाद तक चार लेन कनेक्टिविटी हो गई है। और मुझे पता है कि इसमें जो बटाना होता है वो काफ़ी बड़े प्रमाण पर देश में जाता है, इसके लिए काफ़ी फ़ायदा इसका होगा। मोहगांव से खवासा तक ये जो पेंच के अंदर में आता था ये भी बहुत डिफ़िकल्ट था, इसमें टाइगर सेंचुरी होने के कारण काफ़ी अड़चने आई। अब वो उनतीस किलोमीटर का बचा कार्य भी जोरों से शुरू है। अभी मैंने टेलीफोन पर देखा कि टाइगर आकर रोड पर बैठे थे और उसका हमने मैंने बैठे हुए टाइगर्स को देखने का भी अवसर मुझे मिला। ये 2021 तक पूरा होने के बाद यह रास्ता भी सुगम हो जाएगा। भोपाल से सांची, सागर, छतरपुर उत्तर प्रदेश की सीमा तक, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। भोपाल, सांची, सागर, छतरपुर से उत्तर प्रदेश सीमा तक सात से सत्तर करोड़ की लागत से 207 kilometre two lane pave shoulder मार्ग बनने से पर्यटन को भी बहुत बढ़ावा मिलेगा। इस मार्ग के बनने से सागर से कानपुर तक सीधी कनेक्टिविटी हो गई है और भोपाल से सांची खजुराहो जाने वालों को भी आसानी होगी। अभी भोपाल से विदिशा होकर सागर जाने वालों को छः घंटे का समय लगता है, अभी केवल चार घंटे में ये सफ़र पूरा होगा। इस मार्ग में घसान नदी मध्य प्रदेश उत्तर सीमा के पास दो हाई हाई लेवल ब्रिज तथा उनतीस कलवर्ट और छोटे पुलों का भी निर्माण किया गया है। भोपाल में लाल घाटी से मुबारकपुर मार्ग, ये भोपाल में लाल घाटी से मुबारकपुर तथा तक तीन सौ चौहत्तर करोड़ की लागत से आठ किलोमीटर चार लेन मार्ग बनने से भोपाल एयरपोर्ट जाने की समस्या हल हुई है। भोपाल में जो फ्लाईओवर था वो भी मैं बार-बार जब एयरपोर्ट से आता था तो उसमें भी कुछ काफ़ी अड़चने आई, पर अब भी मुझे लगता वो पूरा हुआ है। और ये शहर भोपाल के लिए बहुत महत्वपूर्ण सड़क थी जिसमें हमेशा ट्रैफिक जाम की स्थिति रहती थी। अब फ्लाइट पकड़ने वालों का समय इससे बच जाएगा। श्रृंगार चोली में आरओबी बन जाने से रेलवे फाटक के कारण लोगों की होने वाली परेशानी भी इससे हल हुई है। सीआरएफ के कार्यों में 275 करोड़ के लागत से एक सौ पैंसठ किलोमीटर की लंबाई के छह काम पूरे हुए गए। उसमें शिवपुरी लूप मार्ग, ग्वालियर में मकोड़ा चिमक बागवे करीवाटी मार्ग, गुना में पगारा करोदा पिरोटा खुर्द कामरखेड़ा मार्ग, इंदौर में बरलाई जागीर धनखेड़ी से धनखेड़ी जैतपुरा मार्ग और विदिशा में बेतोली फाटक गजब सौदा में आरओबी का निर्माण, ये भी पूरा हुआ है। मैं विशेष रूप से शिवराज जी को धन्यवाद दूंगा कि ये सब काम करने में मध्य प्रदेश के सरकार ने भी बहुत बड़ा सहयोग किया है। शुरुआत के समय में मैं जब मंत्री बना तो मध्य प्रदेश में उल्टा काम हुआ था। शिवराज जी ने एनएच को स्टेट हाईवे कन्वर्ट किया था और जब मैं उनको कहता था कि ऐसा मत करिए, अब मैं मंत्री बना हूँ, मैं काम कर दूंगा, पर पुराने अनुभव के कारण वो इतने त्रस्त थे कि उनके मन में कोई विश्वास ही नहीं था कि ये हो सकता था। तो उन्होंने वो एनएच को मुझे कन्वर्ट करने की अनुमति देने के लिए भी उन्होंने छः सात आठ महीने लिए। बस बाद में उनको विश्वास आया कि इसके सब प्रॉब्लम भी हमने सुलझाए और जो जो बातें उन्होंने की वो भी हमने पूरी की। 2014 में केवल पाँच हज़ार एक सौ छियासी किलोमीटर की हमारी एनएच की लंबाई थी। आज वो करीब दुगने से भी ज़्यादा, करीब ढाई गुना से ज़्यादा बढ़ गई है। वो तेरह हज़ार दो सौ अड़तालीस किलोमीटर है। और अभी मध्य प्रदेश में हम करीब डेढ़ लाख करोड़ रुपए के कार्य कर रहे हैं और मेरा विश्वास है कि ये सब काम पूरे होने से मध्य प्रदेश की तस्वीर बदल जाएगी। तीस हज़ार करोड़ की लागत के सड़क निर्माण में 60 से 70 परसेंट ज़्यादा काम पूरे कर चुके हैं। 2023 तक पचास हज़ार करोड़ की लागत का कार्य पूरा करने का लक्ष्य है। मुझे याद है कि शिवराज जी, मैं आपके सचिवालय में आया था, मंत्रालय में, और मीटिंग की थी। तब जो रोड थे वो कॉन्ट्रैक्टर और परिस्थितियाँ कितनी गंभीर थी मुझे याद है। ब्यावरा से भोपाल चार लेन का 105 किलोमीटर का काम फंसा हुआ था और मुझे आज खुशी है कि उसका भी 105 किलोमीटर का ये काम है। ये 734 करोड़ रुपए का है और ये आपके लिए बहुत तकलीफ का विषय था। ये काम नवंबर 2020 तक पूरा हो जाएगा। मकसूद मकसूदनगंज सिरोंज ये टू लेन प्योर शोल्डर सत्तावन किलोमीटर 280 करोड़ रुपए का काम है। ये दिसंबर 2020 तक पूरा हो जाएगा। Barela Mandla two lane pave shoulder तिरसठ किलोमीटर 390 करोड़ का, ये दिसंबर 2020 में पूरा हो जाएगा। सिंदूर नदी बरेला बाईपास चार लेन तिरसठ किलोमीटर, ये 809 करोड़ रुपए का काम है, दिसंबर 2020 तक पूरा हो जाएगा। मुरैना, अंबाह, पोरसा और भिंड ये 100 किलोमीटर तीन सौ चौरानवे करोड़ का काम जनवरी 2021 तक पूरा हो जाएगा। सागर बिना दो लेन पेव शोल्डर ये पचास किलोमीटर 250 करोड़ का काम मार्च 2021 तक पूरा हो जाएगा। Thikri Anjar two lane pave shoulder 35 kilometre 250 crore मार्च 2021 में पूरा हो जाएगा। Indore Betul two lane pave shoulder बयासी किलोमीटर तीन सौ चौहत्तर करोड़ रुपए का काम मार्च 2021 तक पूरा हो जाएगा। Chandiya Ghat Katni two lane 45 kilometre 170 crore रुपए का काम मार्च मार्च 2021 तक पूरा हो जाएगा। खलघाट जिसको Khargone Sakhardevla two lane pave shoulder 80 kilometre दो सौ पैंसठ करोड़ का काम मार्च 2021 में पूरा हो जाएगा।
खजुराहो झांसी फोर लेन एक सौ बासठ किलोमीटर 2000 करोड़ का काम है, ये मई 2021 में पूरा हो जाएगा। ये रोड बहुत ख़राब था, उमा भारती जी थी तब भी वो मुझे बहुत बार बताती थी, खोद के रखा था, काफ़ी अड़चने थी, लैंड एक्विजिशन के प्रॉब्लम थे। ये 2000 करोड़ का काम 2021 तक पूरा हो जाएगा। Umaria Shahdol two lane pave shoulder तिहत्तर किलोमीटर 512 करोड़, ये 2000 जून 2021 तक पूरा हो जाएगा। चुरहट बाईपास ट्विन टनल दो किलोमीटर 15 किलोमीटर, ये 1004 करोड़ का काम मई 2022 तक पूरा हो जाएगा। सागर मकरोनिया में आरओबी आरओबी 36 करोड़, ये मार्च 2021 तक पूरा हो जाएगा। सागर खुरई मार्ग में है जरई के पास आरओबी फोर लेन, ये 77 करोड़ का काम मार्च 2022 तक पूरा हो जाएगा। सागर खुरई मार्ग में जरुआ खेड़ा के पास आरओबी, ये छियासठ करोड़ का काम है, ये मार्च 2022 तक पूरा होगा। बीना में आरओबी है 35 करोड़ का, ये मई 2021 को पूरा हो जाएगा। तो ये समझ लीजिए कि सात सौ उनतीस किलोमीटर 7,509 करोड़ रुपए खर्चा करके ये काम अब पूरे हो जाएंगे। जो आपने अटकी हुई योजनाओं का बात किया था, मैं भी लगातार काम करते रहता हूँ और इसका फॉलोअप करता रहता हूँ। करीब छः हज़ार दो सौ साठ करोड़ की 600 किलोमीटर की परियोजना का काम अटका हुआ था। 2020-21 में अब ये पूरी योजनाएं पूरी होगी। शायद मेरा विश्वास है कि अब आपको रोड के काम के लिए, अटके हुए काम के लिए मेरे पास आने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। एक काम है, उसका भी मैं जवाब दे दूंगा। इसमें से Bamitha Satna two lane pave shoulder 95 percent काम पूरा हो गया, नवंबर 2020 में पूरा हो जाएगा। भोपाल ब्यावरा पैकेज टू 95 परसेंट काम पूरा होगा, नवंबर 2020 में पूरा हो जाएगा। जबलपुर से हिरन नदी पचासी परसेंट काम पूरा हुआ है, दिसंबर 2020 में पूरा होगा। बहोरगंज भोपाल 90 परसेंट कार्य पूरा हुआ है, दिसंबर 2020 में पूरा होगा। अब्दुल्लागंज बैतूल पैकेज, ये काम फरवरी 2021 में बरसात के कारण नदी में पानी होने से ब्रिज के काम में देरी हो रही है, पर यह काम 91 परसेंट पूरा हो गया है और ये बिल्कुल जल्दी ही पूरा हो जाएगा। अब्दुल्लागंज बैतूल पैकेज टू, इसमें 45 परसेंट कार्य हुआ है और इसमें 2021 वन विभाग द्वारा अभी तक पेड़ कटाई का काम नहीं करने से देरी हुई है। जब कमलनाथ जी थे तब भी आपका वन विभाग, और अभी आपके समय भी वन विभाग बराबर सहयोग नहीं करता और ये बहुत काम अटका के रखता है। मेरे आपसे अनुरोध है कि जरा ये इसके बारे में बैठकर कुछ हमारे काम अगर आप थोड़े से ध्यान देकर कर देंगे तो इसकी और गति बढ़ जाएगी। हिरन नदी में, सिंदूर नदी में 35 परसेंट कार्य पूरा हुआ है। सतना बेला 80 परसेंट कार्य पूरा हुआ है, मार्च 2021 में ये दोनों काम पूरे हो जाएंगे।
जो एक फंसी हुई योजना है, जो सीधी सिंगरौली योजना है और जिसके लिए सांसद श्रीमती रीति पाठक और हमारे रेवा के विधायक और पूर्व मंत्री राजेंद्र शुक्ल मुझे बार बार मिलते हैं। मैंने पूरी कोशिश की। ये लागत है इसकी ग्यारह बारह सौ करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है, चार एक सौ तीन किलोमीटर चार लेन का है। लंबे समय से ये काम अटका हुआ है। मैंने बहुत मीटिंगें इसके ऊपर ली है। हमारी रीति जी मुझे बार बार बताती रहती है, मैं भी कभी कभी वो मिलती है तो शर्मिंदा हो जाता हूँ क्योंकि काम नहीं हुआ, इसका मुझे भी दुख और दर्द होता है। ये मार्ग 2013 में अवार्ड हुआ था, 2018 तक पूरा नहीं हो सका। आर्थिक और सामाजिक महत्व इस मार्ग का है और इसमें अभी मैंने सब प्रकार के प्रयास किए। बैंकर्स, ठेकेदार, राज्य सरकार, सड़क मंत्रालय के अधिकारियों को बैठक में बैंकों को भी समझाने की कोशिश की। पाँच सात बार मीटिंगें की, रीति जी भी थी, शुक्ला जी भी थे। अब मैंने उसको निर्णय किया कि वो काम को टर्मिनेट करना और जो 30 परसेंट बचा हुआ काम है वो हमारे मंत्रालय से पैसे देकर हम लोग इस काम को पूरा करेंगे। कल ही मैंने हमारे डीजी को कहा था कि इसका टेंडर निकालकर, शॉर्ट टेंडर निकालकर ये काम तुरंत करा दो। तो अब ये काम तुरंत होगा, हमारे पैसे से हम पूरा कर देंगे और मुझे लगता है कि ये एक आध डेढ़ साल में पूरा हो जाएगा, एक साल में। तो करीब एक साल के अंदर ये पूरा करने का मैं आपको रीति हमारी सांसद जो है पाठक उनको और शुक्ला जी को आश्वस्त करता हूँ। और तब तक इसकी मरम्मत करने के लिए मैं 16 करोड़ रुपए अलॉट कर रहा हूँ ताकि रोड में कोई खराबी नहीं रहे, आपको तकलीफ न हो। और ये ख़त्म करने के बाद मैंने मध्य प्रदेश में लगभग जो बीमारू काम थे, जो तकलीफ के थे, वो लगभग कामों का अब बैकलॉग ख़त्म हो गया है, इसकी मुझे खुशी है। अब मैं इसके साथ कुछ नए काम दस हजार करोड़ रुपए मध्य प्रदेश के लिए आज घोषित कर रहा हूं और ये सात सौ चौंसठ किलोमीटर की लंबाई के काम को मैं आज अवार्ड कर दिए जाएंगे तुरंत और इसकी शुरुआत होंगी, इसकी घोषणा कर रहा हूं। उज्जैन से झालावाड़ 132 किलोमीटर अवार्ड दिसंबर 2020 तक होगा, 504 करोड़ रुपए का ये काम है। सागर टोला कबीर चबूतरा 45 किलोमीटर दिसंबर 2020 को इसको अवार्ड किया जाएगा, उसके पहले 200 करोड़ का काम है। बुदनी रेहती नसरुल्लागंज तिरालीस किलोमीटर जनवरी 2021 160 करोड़, ये भी काम जनवरी 2021 में अवार्ड हो जाएगा। इंदौर सनावद बोरगांव 136 किलोमीटर मार्च 2021, ये 3000 करोड़ का काम है, ये भी काम निश्चित रूप से मार्च 2021 तक अवार्ड हो जाएगा। बोरगांव बुरहानपुर अकोला एक सौ चौहत्तर किलोमीटर, ये अक्टूबर 2021 में ये 3800 करोड़, करीब 4000 करोड़ का काम है, ये भी काम अक्टूबर 2021 के पहले अवार्ड हो जाएगा।
जो भारतमाला में जो काम कर रहे हैं, जिसकी आपने रिक्वेस्ट की है, वो भारतमाला में भारतमाला और एनआईपी की पैंतीस हज़ार करोड़ के काम के डीपीआर को हम लोग बना रहे हैं, चार हज़ार अस्सी किलोमीटर के। और उसके बारे में भी ये अभी आपने जिसका उल्लेख किया था, मेहर से सतना चित्रकूट, मेहर में माता शारदा का जो शक्तिपीठ है 121 किलोमीटर, ये राम वनगमन मार्ग है, एक्सटेंशन है 1700 करोड़ का, इसका डीपीआर का काम हमने शुरू कर दिया है। देशगांव खरगोन बड़वानी 150 किलोमीटर पिछड़ा क्षेत्र कनेक्ट 3000 करोड़, इसका भी हमने काम शुरू कर दिया है डीपी डीपीआर का। खंडवा आशापुर बैतूल ये 212 किलोमीटर है इंटर कॉरिडोर, ये करीब 4000 करोड़ का काम है। ये खंडवा आशापुर और बैतूल, इसका भी डीपीआर का काम शुरू हो रहा है, बन रहा है। सागर छतरपुर करवी कानपुर और लखनऊ 335 किलोमीटर इंटर कॉरिडोर, ये 6030 करोड़ का काम है, ये भी हमने इसका भी अभी डीपीआर बनाना शुरू कर दिया है। रेवा लिंक रोड बेला चुरट मार्ग को जोड़ने के लिए 18 किलोमीटर 400 करोड़ रुपए। इंदौर खलघाट चार लेन को छः लेन बनाना 90 किलोमीटर 900 करोड़ रुपए। धौलपुर ग्वालियर चार लेन को छः लेन बनाना छियासठ किलोमीटर 650 करोड़ रुपए। ग्वालियर वेस्टर्न बाईपास 20 किलोमीटर 300 करोड़ रुपए। दमोह हीरापुर टीकमगढ़ ओरछा उत्तर प्रदेश सीमा तक 221 किलोमीटर 1105 करोड़ एनआईपी में। और फिर जबलपुर शाहपुर डिंडोरी कबीर चबूतरा 180 किलोमीटर 825 करोड़ एनआईपी। करुई मुंगावली चंदेरी पिछोरी बिनेरी एक सौ छिहत्तर किलोमीटर 801 करोड़ एनआईपी। श्योपुर गोरस श्यामपुर सबलगढ़ एक सौ चौंसठ किलोमीटर 680 करोड़ एनआईपी। सरला देवबला मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र सीमा तक पैंसठ किलोमीटर तीन सौ इक्यावन करोड़ एनआईपी। और शहडोल डिंडोरी मंडला 180 किलोमीटर ये आठ सौ उन्नीस करोड़ एनआईपी। ये योजना को भी मैं निश्चित रूप से अगले साल में इसका क्रियान्वयन शुरू करूंगा। इसके डीपीआर सबके बन रहे हैं। जो हमारे विचारणीय योजनाएं हैं इसमें भी मैं गति से काम करने की सूचना मैंने दी है। बड़वानी से बड़ोदरा गुजरात कनेक्टिविटी, ब्यावरा से झालावाड़ राजस्थान कनेक्टिविटी, सतना से सेमारिया सिरमौर शंकरगढ़ इलाहाबाद कनेक्टिविटी, रतलाम से बदनावर, आष्टा से कन्नौद इंदौर हरदा के बीच, विदिशा से बिना सागर दमोह कटनी, बालाघाट से मंडला शाहपुरा उमरिया, ये भी काम विचारणीय है। इसके बारे में भी मैंने गति देने के लिए सूचना दी है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है मध्य प्रदेश के लिए वो दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस हाईवे है। ये एक लाख करोड़ का हाईवे है, आठ लेन पहले फर्स्ट फेज में, वैसे बारह लेन सीमेंट कंक्रीट का रोड है और इसकी लागत भी एक लाख करोड़ तक जा रही है।
और इसका एक्सप्रेसवे का निर्माण का लक्ष्य 2023 के पहले मैं इसको पूरा करने का लक्ष्य मैंने रखा है और मुझे विश्वास है कि यह हाईवे देश के इतिहास का और शायद दुनिया का सबसे बड़ा एक्सप्रेस हाईवे होगा। इसमें भूमि अधिग्रहण पर हमने 15,000 करोड़ 16,000 करोड़ की बचत की है और मेरा विश्वास है कि ये जो मुंबई, अहमदाबाद, सूरत, वडोदरा के बजाय ये नई अलाइनमेंट पिछड़े हुए क्षेत्र से जाती है, इसका विकास होगा। मैं एमएसएमई का मंत्री हूँ और इसलिए मैं शिवराज जी आपसे अनुरोध करूँगा, इसके आजू बाजू में लॉजिस्टिक पार्क, इंडस्ट्रियल क्लस्टर्स तैयार करने के प्रपोजल आप तैयार करिए। मध्य प्रदेश की सरकार, उद्योग विभाग, उनकी संस्थाएँ और हम मिलकर इसको विकसित करेंगे ताकि ये पिछड़े हुए क्षेत्र में रोजगार निर्माण हो। 670 हेक्टेयर में वेस्ट साइड सुविधा भी विकसित की जा रही है और इसमें दिल्ली से मुंबई 12 घंटे में होगा। अब मुझे मालूम नहीं कि मध्य प्रदेश के सीमा से मुंबई कितना होगा, पर ये इसके कारण पूरा मुंबई से डायरेक्ट कनेक्टिविटी हो जाएगी और इसमें काफ़ी बड़ा ईंधन भी बच जाएगा। ये हाईवे जो है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस हाईवे है, इसमें मध्य प्रदेश से 244 किलोमीटर की लेंथ यहाँ से जाती है, जिसके ऊपर हम 10,000 करोड़ रुपए खर्चा कर रहे हैं। पूरा काम अवार्ड हो चुका है, लैंड पूरी एक्वायर्ड हो चुकी है और मैं 2023 के पहले इसको पूरा करने का काम कर रहा हूँ। ये एक्सप्रेसवे रामगंज मंडी से मालवा क्षेत्र के गरोठ, जावरा, रतलाम होकर धानला, झाबुआ से निकलेगा। दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे से मालवा को कनेक्टिविटी देने के लिए एक सौ तिहत्तर करोड़ किलोमीटर चार लेन का मार्ग इंदौर, देवास, उज्जैन, आगर से गरोठ तक दिसंबर 2020 में अवार्ड होगा। इसकी भी मांग मेरे पास बहुत बार हुई थी और ये जो मामला है, ये जो एक्सप्रेसवे को जोड़ने वाला जोड़ने वाला इंदौर, देवास, उज्जैन, आगर से गरोठ तक का जो है, ये भी अवार्ड हो जाएगा दिसंबर 2020 तक। मैं एक छोटी सी बात आपके लिए रिक्वेस्ट करूंगा कि माइनिंग की परमिशन राज्य सरकार जितना जल्दी देगी उतना अच्छा होगा। इसमें काफ़ी तकलीफें होती है, काफ़ी काम जाता है। आप धीरे धीरे सब चीज़ों को अगर आपने डिजिटल कर दिया और ये परमिशन फटाफट देंगे तो काम और जल्दी होगा और एक्सप्रेसवे के काम में तेज़ी आएगी। ऑनलाइन कर देंगे तो बहुत अच्छा होगा, ये मेरा आपसे अनुरोध है। जो ज़मीन अधिकृत की गई है उसके मुआवजा का पैसा एनएचआई द्वारा हमने राज्य सरकार को दिया है, पर राज्य सरकार के पास पैसा पड़ा हुआ है, पर उसका वितरण करने में थोड़ी तेज़ी लानी है। ये काम आप जरूर कर दीजिए, ये मेरा आपसे अनुरोध है। जो सबसे आपका और नरेंद्र तोमर जी का, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी का और शिवराज जी का मेरे को बहुत आग्रह था, वो चंबल एक्सप्रेसवे।
और मैं कमिट करता हूँ कि ये हाईवे ज़रूर होगा और इसका काम भी जल्दी शुरू होगा। और ये हाईवे पिछड़े हुए क्षेत्र से है और इसलिए चंबल एक्सप्रेसवे उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान के पिछड़े क्षेत्र से होकर गुजरेगा और इस क्षेत्र में इसमें विकास की नई गति मिलेगी। 8000 करोड़ का ये लागत को हाईवे को मैं मंजूरी देता हूँ। ये तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर लंबा एक्सप्रेसवे बनाया जाएगा, जिसमें 309 किलोमीटर मध्य प्रदेश में है, उत्तर प्रदेश में 17 किलोमीटर है, राजस्थान में इसकी लंबाई 32 किलोमीटर है। मेरी राजस्थान के मुख्यमंत्री से भी बात हुई, उन्होंने भी अलाइनमेंट का लगभग फाइनल कर दिया है। और यह एक्सप्रेसवे चंबल नदी के समांतर इटावा से श्योपुर, भिंड, मुरैना से होकर कोटा तक जाएगा। यह expressway Delhi Mumbai corridor, north south corridor से ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर को जुड़ेगा कोटा के बाद। और इसमें 50 टक्के, शायद 80 टक्के सरकारी ज़मीन है, जिसे मध्य प्रदेश सरकार द्वारा अधिग्रहण किया जाएगा। और मैंने ये अनुरोध किया था कि ज़मीन आप मुझे दीजिए और उसके साथ ये जो मटेरियल लगेगा, मिट्टी लगेगी, मुरुम लगेगा, ये रॉयल्टी फ्री करिए। और जो स्टील और सीमेंट उसका नोशनल लॉस होगा तो इस पर जब जीएसटी होगा उसमें हमें एग्जाम करिए। और ये कुछ जगह भी आपके साथ शिक्षा केंद्र, रिसोर्ट्स, मनोरंजन केंद्र, कृषि उत्पादन केंद्र, एग्रो प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज, बाद में कृषि उत्पादक, लॉजिस्टिक पार्क, इन सब बातों के लिए मैं भी, अगर आप ज़मीन देंगे तो मैं भी एनएचआई की तरफ से इसको विकसित करने के लिए आपको मदद करूंगा। तो ये जो हाईवे है इसका काफ़ी काम अभी चल रहा है, अलाइनमेंट भी पक्की हो गई है। लैंड एक्विजिशन के काम के लिए मैंने आपको कहा कि लैंड करने के कारण, अलाइनमेंट फाइनल आपने अप्रूवल देने के कारण आप एक्विजिशन का काम भी शुरू कर दीजिए। और मैं इसका भूमि पूजन करना जल्द से जल्द आपका भी आग्रह है। अगर हमारे यहाँ प्रिंसिपल है कि 80 परसेंट लैंड एक्वायर्ड किए बिना हम लोग करते नहीं, पर मैं उसका डीपीआर अब तुरंत फाइनल कर लेता हूँ, टेंडर भी निकालने की व्यवस्था कर देता हूँ। आप मुझे लैंड एक्विजिशन कर तुरंत करा दीजिए तो मैं कोशिश करूँगा कि इसका भूमि पूजन जल्दी हो जाए। और इसके लिए, इस हाईवे के लिए विशेष प्रयास करने वाले मेरे सहयोगी आदरणीय नरेंद्र सिंह तोमर, शिवराज जी और ज्योतिरादित्य सिंधिया जी, इनको और वहाँ के सभी विधायक, सांसदगण का भी मैं धन्यवाद देता हूँ। मध्य प्रदेश में जो लॉजिस्टिक पार्क है, इसमें इंदौर और जबलपुर में लॉजिस्टिक पार्क हम बना रहे हैं। इसके लिए राज्य सरकार के साथ ज़मीन के संबंधी बात चल रही है। अगर आप वो ज़मीन देंगे तो ज़रूर ये हम बनाएंगे। लॉजिस्टिक पार्क बीओटी फार्मूला पर बनाया जाएगा और पार्क बनने से मध्य प्रदेश में उत्पादन वस्तुएं दूसरे राज्य और देश के बाहर जाने में सुधार होगा। मैं और एक आपको शिवराज जी आह्वान करूंगा कि हमारे देश में पाँच लाख एक्सीडेंट होते हैं और डेढ़ लाख लोगों की मौत हो जाती है। इसमें हमारे तमिलनाडु के सरकार ने वर्ल्ड बैंक के सहयोग से एक बहुत अच्छी योजना उन्होंने पूरी की, जिसके कारण मरने वालों की संख्या और एक्सीडेंट की संख्या 25 टक्के कम हुई है। हमने मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय राज्यमार्ग पर 241 ब्लैक स्पॉट की पहचान की गई थी। एक सत्तावन ब्लैक स्पॉट में दुर्घटना रोकने में स्थायी काम को पूरा कर लिया है। इकसठ ब्लैक स्पॉट के डीपीआर के लिए टेंडर होने वाला है और ब्लैक स्पॉट के सुधार का स्पॉट के सुधार में मध्य प्रदेश में घटी दुर्घटनाएँ भी कमी आई है। धार जिले में आगरा मुंबई मार्ग में गणेश घाट के पास साल में 70 से 80 सड़क हादसे होते थे। अब सड़क में सुधार किए जाने से पिछले आठ माह में सड़क दुर्घटनाओं में करीब 70-80 परसेंट कमी आई है। होशंगाबाद अब्दुल्लागंज मार्ग में बुधनी घाट के पास एक किलोमीटर मार्ग के कर्व में सुधार किए जाने से सड़क दुर्घटनाओं में कम आई है। ग्वालियर झांसी मार्ग में चौरासी जौरासी घाट में सड़क सक्रिय होने के कारण अक्सर दुर्घटना हुआ करती। इस मार्ग में चार लेन करने से, सड़क करने से दुर्घटनाओं में कमी आ गई है। भोपाल में मुबारकपुर चौराहा के पास फ्लाईओवर बनने से वहाँ होने वाली संकट संकट भी कम हुई है। मेरा आपसे अनुरोध है कि क्या मध्य प्रदेश में आपके नेतृत्व में अपघात मुक्त मध्य प्रदेश करने का एक मिशन आप लीजिए। State road, NH, city road, district road, सब ब्लैक स्पॉट्स को सुधारिए। मैं अभी चौदह हज़ार करोड़ वर्ल्ड बैंक और एडीबी से मैंने लोन भी लिया है, तो मैं आपके स्पॉट्स इंप्रूवमेंट करने के लिए पैसा भी दूंगा और मध्य प्रदेश में एक्सीडेंट में मरने वालों की संख्या को कम करने में आप विशेष प्रायोरिटी दीजिए। मैंने सभी सांसद को अनुरोध करूंगा कि मैंने आपकी अध्यक्षता में आपके ज़िले में कमेटी तैयार की है, आप कलेक्टर से आग्रह करके मीटिंग कराइए और आपके ज़िले में मरने वालों की संख्या शून्य करिए और उसके साथ अपघातों की संख्या कम करिए। देखिए, डेढ़ लाख लोग हमारे देश में अपघातों से मरते थे, अच्छी बात नहीं है। अभी कोविड में जितने नहीं मरे उससे ज़्यादा हमारे एक्सीडेंट में मरते थे और मरने वाले लोगों में 18 से 24 साल के करीब 40 टक्के युवा थे। तो मेरा आपसे अनुरोध है कि इस बात में ज़रूर आप करिए। मेरे सभी सांसदों को और आपके मंत्री जी को और सबको है कि मैं हर ज़िले में एक ड्राइविंग ट्रेनिंग सेंटर देना चाहता हूँ। देश में 22 लाख ड्राइवरों की कमी है और स्किल डेवलपमेंट ये प्रधानमंत्री जी का आग्रह है। ड्राइविंग प्रशिक्षण और अनुसंधान संस्था आईडीटीआर, क्षेत्रीय ड्राइविंग प्रशिक्षण केंद्र RDTC, driving training centre DTC और दसवीं और ग्यारहवीं योजना में मध्य प्रदेश में केवल दो स्कूल शुरू हुए हैं, जिसमें एक स्कूल छिंदवाड़ा में खोला गया है। मेरा अनुरोध है कि विछड़े, विशेष रूप से पिछड़े हुए क्षेत्र में ये ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूल के लिए मैं पैसा देने के लिए तैयार हूँ। सभी सांसद अपने अपने ज़िले में प्राइवेटली भी ऐसी कोई योजना लेके आते तो उसकी जानकारी आपको संकेत भोनवे आईएएस ऑफिसर मध्य प्रदेश कैडर के मेरे प्राइवेट सेक्रेटरी है, वो आपको देंगे। आपके ज़िले में योजना आप बनाइए, इससे बहुत बड़ा फायदा होगा। जहाँ तक सीआरएफ का जो वर्क है उसमें काफ़ी काम अभी पूरे हुए हैं और मैं, मेरे पास सांसद काफ़ी आते हैं और मैं अभी शिवराज जी आपसे एक प्रार्थना करूंगा कि अभी तक मध्य प्रदेश में काफ़ी बड़े प्रमाण पर सीआरएफ का काम शुरू है और हमने पैसे भी दिए हैं। अभी जैसे ही आप यूटिलिटी सर्टिफिकेट देंगे तो हम लोग बाकी भी पैसा अभी इस amount under process for release एक सौ छप्पन।
पॉइंट तिहत्तर करोड़ है तो ये जल्दी हम देंगे और इक्कीस पॉइंट पैंसठ करोड़ है तो अभी तुरंत आपको हम लोग ये रिलीज़ कर देंगे। यूटिलाइजेशन का सर्टिफिकेट केवल आपके यहाँ पेंडिंग है। मैं सांसद मेरे पास आते हैं तो शिवराज जी मेरा आपसे अनुरोध है कि मैं आज आपको सीआरएफ में फिर से 700 करोड़ रुपए की मंजूरी देता हूं। इसमें साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए आप सांसदों के लिए रखिए और साढ़े तीन सौ करोड़ विधायकों के लिए रखिए। मैं नरेंद्र तोमर जी को प्रार्थना करता हूं कि हमारे मध्य प्रदेश के सभी सांसद राज्यसभा और लोकसभा के, उनसे एक बार बातचीत करके ये साढ़े तीन सौ करोड़ के प्रपोजल मुझे आप दे दीजिए ताकि मैं उनके मंजूर कर दूंगा। और शिवराज जी आप साढ़े तीन सौ करोड़ का नया कार्यक्रम आप मुझे भेज दीजिए। ये अधिकारियों की सलाह मत मानिए। मैं, मैंने महाराष्ट्र में आपसे कई गुना ज़्यादा मंजूर किया, कोई अड़चन नहीं आई। और ये आपके सेक्रेटरी ये मंजूर करते समय संकोच करते, कोई ज़रूरत चिंता करने का कारण नहीं है, क्योंकि सरकार इतनी स्लो स्पीड से चलती है कि कोई ऐसा मौका आता नहीं। और मैं आपसे कई गुना ज़्यादा मंजूर करने के बाद महाराष्ट्र में मैंने सात हज़ार करोड़ के काम मंजूर किए, पाँच साल में कोई दिक्कत नहीं आई। तो आप इसमें सात सौ करोड़ का भेज दीजिए। और मैं राकेश, हमारे राकेश सिंह जो जबलपुर के हैं, उनका भी फ्लाईओवर मैंने जबलपुर का मंजूर किया है, वो भी निश्चित रूप से होगा। और इसके लिए आप 700 करोड़ के प्रपोजल भेज दीजिए। साढ़े तीन सौ करोड़ जो नरेंद्र तोमर जी आपको देंगे, थावरचंद जी और वो मिलकर मध्य प्रदेश के सांसदों से, तो वो भी मुझे लिस्ट भेज दीजिए ताकि इसमें सांसदों का भी कुछ प्रमाण में प्रॉब्लम सुलझाया जाएगा। मैं एमएसएमई का भी मंत्री हूँ और मध्य प्रदेश सुखी समृद्ध संपन्न बने, हैंडलूम हैंडीक्राफ्ट्स, आपने मुझे पता है कि चर्मकारों के लिए, लोहार काम करने के लिए, सुतार काम करने के लिए, हेयर कटिंग का उसका सलून चलाने वालों से लेकर हर व्यक्ति के लिए योजना बनाई है। इस सब बातों में पर्यटन को बढ़ाना देना जैसे मध्य प्रदेश के लिए आवश्यक है, उसी प्रकार से हैंडलूम हैंडीक्राफ्ट्स में भी मध्य प्रदेश को आगे ले जाना बहुत आवश्यक है। और इन सब बातों के लिए मैं इंडस्ट्रियल क्लस्टर्स रोड के बाजू में खड़ा करने के लिए आपको मदद करने के लिए तैयार हूँ। खादी ग्रामोद्योग की हमारी योजना है, एमएसएमई की योजना है, अब एमएसएमई की डेफिनेशन भी हमने बदलाई है। एक तरफ रोड के काम भी अच्छे होंगे, उद्योगों का भी विकास होगा और मध्य प्रदेश के जवान लोगों को रोजगार मिलेगा। शिवराज जी, आपके नेतृत्व में मध्य प्रदेश सुजलाम सुफलाम होगा। मध्य प्रदेश दो साल में तो रास्तों की तस्वीर तो बदल जाएगी, पर मध्य प्रदेश खेती में, हैंडलूम हैंडीक्राफ्ट्स में, उद्योगों में भी एक प्रगतिशील राज्य बनेगा। मध्य प्रदेश के युवाओं को रोजगार मिलेगा और आत्मनिर्भर भारत बनाने का जो प्रधानमंत्री का सपना है उसमें मध्य प्रदेश भी अच्छी तरीके से कंट्रीब्यूट करेगा, ये मेरा विश्वास है। आज के इस कार्यक्रम के निमित्त आपने जो सहयोग किया है हमारे कामों को, इसलिए आपकी सरकार को, आपके मंत्रियों को, मेरे सभी सांसदगणों को और केंद्र सरकार में जो मंत्री है वो लगातार इस कामों का पीछा रहते करते हैं और उनके कारण भी ये काम हुआ है।
थावरचंद जी हो, हमारे नरेंद्र तोमर जी हो, प्रहलाद पटेल हो, पुलस्ते जी हो, ये सब लोग लगातार मेरे साथ फॉलोअप करते हैं। सांसद भी लगातार आते रहती है। केवल आपके प्रॉब्लमेटिक काम में से वो सिंगरौली वाला काम केवल मेरा है जिसका बोझ मेरे मन पर है, पर मैं रीति जी को विश्वास देता हूँ कि एक साल के अंदर ये रोड पूरा होगा। अब उसको टर्मिनेशन कर दिया है और नया टेंडर निकालकर, वो भी शॉर्ट टेंडर निकालकर जल्दी काम हो, ऐसा मैंने डीजी को कहा है। और 16 करोड़ रुपए उस रोड को मंजूर करने के लिए, अच्छा रखने के लिए मंजूर भी करके दिए हैं। और इसके बाद मध्य प्रदेश के कोई प्रोजेक्ट बीमारू प्रोजेक्ट के रूप में नहीं है और आज मध्य प्रदेश तेज़ी से दौड़ रहा है। और एक समय मुझे आकर भोपाल में आपके साथ बैठना पड़ता था, काफ़ी बातें चर्चाएं ओपन में होती थी, पर मुझे विश्वास है कि ट्रांसपेरेंसी के साथ कोई करप्शन नहीं का आरोप नहीं लगा सकता, पूरे भ्रष्टाचार मुक्त क्वालिटी का और अनेक आने वाले पचासों साल तक मजबूत रहेंगे ऐसे रास्ते मध्य प्रदेश में आपके नेतृत्व में भारत सरकार के सौजन्य से बने हैं और जन, जनता निश्चित रूप से इसे याद रखेगी। मैं फिर से एक बार आपको बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं देता हूं और आपके मध्य प्रदेश के विकास के इस मिशन में मोदी जी के नेतृत्व में भारत सरकार, हम सब मंत्री आपका साथ देंगे, इसी विश्वास के साथ आपको बहुत बहुत बधाई, धन्यवाद, नमस्कार।